नमस्कार दोस्तो माइनेम इस नरेंदर कुमार माम की कलास में आप सभी इस्टुजेंट का स्वागत है जया फ्रेंट आज आपको मैं पार्ट चेप्टर यानि थ्री करवाने वाला हूं चेप्टर थ्री में आपको नोमेरिकल करवाऊंगा कुछ कोस्टन नोमेरिकल है जो कि very very most important है आपको simply क्या करना हूं को देख लेनी है अगर यह question देख लेता है तो बहुत easy तरीके से आपको सब कुछ किलिए हो जाएगा इस question को देखते ही क्योंकि मैं बहुत ही अच्छे तरीके से करवाता हूं सारी question आपको step by step सारी question को देख लेनी है और अपने note copy में आपको इसको क्या करने है उतार लेनी है ताकि आप कभी भी पर इच्छा से पहले इसको बार बार देख करके तयारी कर सकते है तो चलिए मैं अपने बोर पर ले चलता हूं और आपको step by step सब कुछ दिखा देता हूं उससे पहले अगर वीडियो में नए हो तो वीडियो को जल्दी से subscribe कर लेना देन बिल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का notification आप लोग के पास मिलती र आता है जैसे कि आपने chapter number one में देखा होगा numerical उसी परकार से यहां भी है सबसे पहले आपको सबसे पहले formula आपको याद होनी चीज है मिलती से formula का सारे चीज़ जैसे कि पहला है हमने पहले इससे पहले लिखवाय था दरपन का सुत्र लिखे तो दरपन का सुत्र में क्या था और इसमें भी बता रहा हूं और एक दम बढ़िया तरीके से समझा भी रहा हूं देखिए लेंज की चमता का सुत्र लिखे लेंज की चमता का सुत्र होता है P is equal to 1 upon F में या centimeter में बदल सकते हैं तो सबसे पहले हमें क्या कर नहीं हाँ पर देखिए मैंने question number one लिख लिख लि जैसे यह उल्टार्ट यह अनन्थ हो गया अनन्थ का मतलब होता है कि लगातार अनन्थ परिष्थित किसी बस्तु को देखने के लिए कितनी फोकस प्रकृति यानि प्रकृति के चमता वाले लेंज की अवसेक होगी आपको इस question से समझ में आ गया होगा कि अपनी मनुस्य अपनी आखों से 10 मेटर के दूरी बस्तु को रखी बस्तु को देख नहीं सकता है अनन्थ पर एक बस्तु रखी है जिसको हम अनन्थ यानि यू इस इकल टू माइनस का यह हो गया हमारा अनन्थ यानि नोट डिफाइंड इंगलिस में बोलते हैं नोट डिफाइंड हिंदी सेटेमेंटर में किसी में भी चेंश कर सकते हैं तो simply मैं क्या करूंगा फ्लो मिला लिख दूंगा यह वाला यह वाला फ्लो में नहीं लिखता हूं इसको तो मैंस का 10 मीटर इसके बाद देखिए आपको क्या करना है इन दोनों में बहुत इजी है क्योंकि मैंने फॉर्मूला के अनुसार सारे कुछ यहां पर पुट कर दिया है अगर आपको एक चीज पता होगा जब भी स्पेश्ट द्रेश्टि के नुंतम दूरी पूछा जाता है कि यह मनुस्य कि इंट्रेश्टि के नुंतम दूरी कितनी होती है तो आपको पता है कि शुप फचाती यहां पर दूरी होती है तो देखिए मैंने यहां पर लिख दिया है मैंने ऐक चीज बताए था कि मैं short में आपको बताना चाहूंगा कि आपको simply यही चीज़ रखना है और देखिए कैसे अगर एक बट्टे अनन्त में भाग देंगे तो क्या होगा one upon f is equal to minus का एक बट्टे 10 हो जाएगा क्योंकि अनन्त में कभी भाग देते हैं तो zero यानि कुछ भी नहीं होता है मैनेस का 10 cm मैं मैनेस का 10 मेटर हो जा जाएंगे यहां पर इसके बाद क्या करना है लेंस की शमता का सुत्र लिखना है यानि यहां पर दियाऊ है यहां फोकस दूरी प्रकृति वच्षमता वाले लेंस की अब सकता हो यहां यहाँ पर देख लेनी है तो इसके बाद क्या करना है जैसे कि 10 इस प्रकार छोड़ सकते हैं इसको यहीं पर अंसर यह कंपलेटली यह कोश्चन हमारा हो चुका है चलिए नेक्स्ट कोशन के और चलते वर आपको इसी प्रकार से दिखा देता हूं वह भी कोश्चन वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन होगा जफ्रेंट तो देख करना है आपको मैंने भी फॉर्मूला लिख के दिखाया था कि लेंस का सुत्र कौन सा होता है और दर्पन के लिए सुत्र कौन सा होता है तो आपको सिंपली क्या करना है देखिए एक निकट द्रेश्टी दोस्वाला बेखती 15 सेंटीमीटर दूरी इस्तित पुस्त को इसप बाले चसमे का प्रियुक्त करना पड़ेगा यानि आपने जब भी जितने भी डॉक्टर होते हैं आपकी जो इलाज करते हैं उसको कैसे पता चलेगा कि इस बेक्ति को इस बाले पावर का चिसमा चाहिए तो इसी प्रकार से मैं आपको बता देता हूं कि आज आप अराम से बन सकते हैं और इस सवाल को हल कर सकते हैं तो आपको क्या करना है सींपली देखिए यू इसिकल टू माइन स का 25 सेंटीमीटर अगर पुष्तक के लिए कह रहा है पुष्तक 25 सेंटीमीटर दूर रखी गई हैं तो माइनस Het लिखना है लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बता यहां पर लिखावाए लेंस अपने चस्मे में परियोक्त करता है जैसे निकट द्रेश्टी दोस कौन सा दोस होता है इसमें कौन सी चस्मा का परियोक किया जा सकता है आपको पता होना चीए अगर दूर द्रेश्टी दोस हो गया निकट द्रेश्टी दोस हो गया तो आपको इसमें पता होना चीए अगर जैसे कि अपतरव लेंस की चश्ममिंऊ का प्रियोग किया सकता है तो यहां परस लिखेंगे टो वी इस का यहां देखे से स्कार्व मैंस का 25 संटीमिटर और 5- 15 संटीमिटर उसके बाद क्या करना फॉकस दूरी का lens और चस्मिका परियुक्त करना होगा तो आपको simply formula लिख देना है यहाँ पर क्या ग्याद करना है हमें f focus दूरी निकालना है तो simply हमें पता है formula यहाँ पर लिख देते हैं उपड़ थोरा सा ताकि हमारा सवाल पूरा आ जाएगा इसमें f is equal to हमें मान निकालना है f का मन तो formula में आपको मैं बता देता हूँ 1 upon f is equal to direct मैं यहाँ लिख लेता हूँ 1 upon v होता है तो minus का 15 हो गया minus इसके बाद 1 upon minus का 25 cm में है यह भी cm में है और वो भी cm में दोनो cm में ही है तो हमारा answer किस में आएगा cm में ही आएगा तो आपको simply क्या करना है 1 upon f is equal to 15 और 25 दोनों का क्या करना है lcm लेना तो एक बार और लिख लेते हैं यहाँ पर 1 upon minus 15 minus minus plus 1 upon 25 यह 25 हो गया जैसे यह 25 हुआ इन दोनों का lcm ले लेते हैं यानि 15 और 25 का lcm लेंगे तो बड़े अराम से इसको solve अराम से कर सकते हैं तो देखे मैं आपको सब कुछ यहाँ पर दिखा देता हूं देखे फ्रेंड आपको क्या करना यहाँ पर जैसे 15 और 25 का है तो इन दोनों का लिकालने में बहुत इजी हो जाता है जैसे कि देखे 15 और 25 का lcm लिकाल दीजिए किस से 5 से तो पांच त्या 15 और 5 पूरे 25 तो देखे 5 पूरे 25 त्या 75 अगर इसको हम इस प्रकार से लिकालते हैं 5 त्या 15 और 5 पूरे 25 एक बार और काट दीजिए तीन से कटेगा पांच से कटेगा तो टोटल कितना हो जाएगा पांच त्याई 15 15 पचे 75 तो इसका अगर लेंगे तो कितने होंगे 75 वन अपॉन एफ इस इकल टू कितना हो गया 75 75 इसका 75 माइनिस का या माइनिस छोड़ देजिए इसके बाद 75 को 15 से भाग देना है 15 पचे यहाँ पर आपको क्या करना है सिम्पली 15 15 यहां पर हमने 75 लिए दोनों का यहां लेकर के तो आपको पता है 75 आरहां 75 आने के बाद 15 से भाग देनी है 75 में तब 15 पचे 75 यहां 5 लिख लेनी है इसके बाद 25 पचीशत या 75 तो यहां प्लस लगा हुआ तब प्लस और 25 या 75 अतया लिख सकते हैं यहाँ पर अतया और देखें यहाँ पर 75 75 upon 2 माइनस में और 2 से इसको भाग देंगे तो f कमान हमारा completely आ चुका है यानि f is equal to 2 से भाग देंगे तो यह आ जाएगा हमारा 36 37.2 आ जाएगा 37.5 इसका अंसर आ जाएगा तो आपको बढ़िया से समझ में आ गया होगा यह question अगर भाग देने नहीं आ रहा है तो भाई मैं कुछ कर नहीं सकता लेकिन भाग दे सकते हो जैंप्रेंट तो मैं आज आपको मैं बता रहा हूं जितने भी मैंने आज question करवाया है जैसे कि आज मैंने ज्यादा question नहीं दो ही numerical करवाया है क्योंकि इस वाले chapter में हमारा कम ही इसमें numerical है और जो most important numerical था वो मैंने दो question करवा दिया है और उसको बढ़िया से आप rate कर लेजिए बढ़िया से देख लिजिए समझ लेजिए जितना मस्त तरीके से मैंने बताया है कोई और नहीं और एक बात और कहना चाहता है आप लोगों से क्योंकि जितने भी question मैंने करवा दिया है जैसे कि note में होता है एक Hindi का note मैंने complete करवा दिया है उसे पूरा watch करके देख लिजिए सारी वीडियो को और अपने copy में उतार लेना है क्योंकि अभी भी आपके पास समय बहुत है अग आप जो है मतलम कहीं ने कहीं यह पढ़ने से अचुक हो रहे हैं मतलम एक तरीके से देखा जा तो आपको पढ़ने में मन नहीं लग रहा है अगर मेहनत करना चाहते हैं अगर जो student अगर मेहनत करता है वो comment भी करता है क्योंकि उसको मेरा पढ़ाया हुआ चीज अच्छा जादा जूर ने पारेश में जादा से जादा जूरेंगे और जादा से जादे मेरे वीडियो लोगों तक पहुंचेंगे तब ही जाकर के मेरा जैसे होता ना बुष्ट टाइसे इनरजी मिल जाती है एक तरीके से आप लोग देखते हो वीडियो बट comment से नहीं करते हो तो आप लोग यह clear कर सकते हैं क्योंकि मैं तो पढ़ाने वाला हूं मैंने आपको पढ़ाया आपको समझ में आया अगर समझ में आ रहा है तो एक comment कर देना अगर नहीं समझ में आया तो भी एक comment कर देना इससे क्या है कि मेरा motivate बना रहेगा और आप लोगों को प्रतिक काम करने कि इच्छा मुरत जाग जाएगा, क्योंकि हर कोई आज का जो है, आज लिए ओनलाइन ही चल रहा है, पढ़ाई, पढ़ाई Rather, इसलिए यह करवा दिया है, योगी सरकार ने उन्होंने हैं, पार एपना रजिस्टेशन करखाने के लिए दिया है, लेकिन उन्हों का रजिस्ट परफेशनल तरीके से वीडियो नहीं आ रिए जैसे कि मेरा वीडियो आपको face to face बढ़िया से चमक रहा होगा और अच्छा तरीके से दिख रहा होगा उनका क्या है एक तम तो देखिए मेरे पास और कुछ तो है नहीं पर फेशनल तरीके से जैसे मोगाइल बढ़िया वाली म तो फिर मैंने इसकी सुधार की बहुत ज़्यादा कोशिस करा मैंने सुधारने की और वह सुधार मैंने की अगर मुझसे कोई भी अचुक होता है मतलम कि कोई वीडियो में जैसे कि कोई कोश्चन समझ में नहीं आता है या कोई कोश्चन गलत हो जाता है तो आप जल्दी से ज वीडियो में अप्लोड करता हूँ, एक दिन हो, दो दिन में है, लेकिन अप्लोड जरूर करता हूँ, लेकिन एक चीज और बता दू, जितने भी हो सके, जैसे आपका पेपर आने वाला है, नजदीक हो चुका है, लेकिन आपका पास कम दिन है, और कम दिन में मैं चाहता पूरा cover कर दूँगा लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि चेप्टर वाइज आपका पूरा cover हो चकता है लेकिन मैंने सोच लिया है तीनों को मैं क्या करूँगा एक साथ नहीं अलग अलग तीन दिन में complete कर दूँगा जो कि नोट्स बना करके आपको एक दिन में नहीं एक नोट्स कम्पलेट करूँगा जो कि वेरी वेरी मौस्ट इंप्रोटेंट रहेगा और आपको वही कोशन आपको देख लेनी है उस दि क्या एक साथा नियू बन जाता है बनने के बाद आप लोगों को मैं यहाँ पर यूट्ड पर अफ्लोड करणने के बाद आप लोग के पास पहुंच जाएगा और उससे आपको क्या करें पूरा देख लेना है कि उससे और कहीं से आने वाला निये पेपर में क्योंकि मैंश बहुत जयादा analyze करके, मतलब question को ढूंड करके, तब मैंने सब चीज research कर रहा है, analyze कि आप मुझसे पूछ सकते हैं, नहीं तो आप जाकर Telegram पर जूट सकते हैं, मामु की class है, वहाँ पर सिर्फ लिखना है, टेलेग्राम पढ़ जाकर सर्च के दर ना है मामो की कलास, वहाँ पढ़ जाकर मुझसे बाते कर सकते हैं कुछ भी डाउट है, या पीडियाप लेगरा चाहिए तो आप एक पर कॉमेंट तो करके देखो कॉमेंट जैसे आप करोगे ना, वैसे ही पहचाने हैं, हमारे भी नाम से जाने इसलिए मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, जो की ऑनलाइन है, आप लोगों को बिल्कुल भी वीडियो को इसकेप नहीं करना है, कभी भी जब मैं वीडियो बनाता हूँ सुरू से लेकर आश तक वाच करनी है वाच करने से यह होता है, मेरा मोटिवेट बना रहेगा, आप लोगों को प्रति यानि की प्यार बना रहेगा तो बस इतना ही, आज की वीडियो मैं यहीं समाप करता हूँ, अगले फिर कल नेक्स्ट चेप्टर के साथ मिलते हैं, और उसके बाद नहीं तो नौट्स बनाने स्टाट कर दूँगा, दो-चार दिन में ही नौट्स बनाने स्टार करूँगा, तब बेफिकर रहे हैं, कोई दिकत नहीं है, तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को समाप करता हूँ, अगर आप लोगों के पास जल्दी जल्दी जाती रहे तो जय हिंद जय भारत बंदे मात्रम